कि गरूण में विघद लंबे समय से बंद चल रहे आधार केंद्र को फिर से शुरू किया गया है जिससे यहां बड़ी शंक्या में लोगं को रहात मिली है आधार केंद्र नहीं होने के कारण गरूण में लोगं को भारी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा था ग्रामेल ने आधार के अंदर शुरू करने की मांगी थी इदर आधार के अंदर शुरू होने के उपरांथ ग्रामेल जंता ने रहात के सास की है बस मैं यही कहना चाहूँगा कि यहां पर व्यस्ता कर दी गई है इस्टाप की व्यस्ता पूर्ण हो गई है और अधार सेंटर की क्यों कैपेसिटी यह वो 20 से 25 लोगों की ही है एक दिन में यही लोग व्यस्ता बनाए रखेंगे और 37 से पना काम कराएंगे तो यहां पर व्य पाइदा मिलेगा समाज का फायदा है क्योंकि गरूर के अंदर को यह और अधार सेंटर चालू नहीं है और बड़ी मुस्किल में इसको चालू करवाया गया दुबारे तो यह वैस्ता बनी रहेगी तो यहां पर सम सारा कारिया सुचार रूप से चलता रहेगा यह बताना म काट के लिए कई चीजों के लिए यहां पर आ रहे थे तो वो सुविधाये सारी बंद हो गई जिस वज़से लोगों को बड़ी परिशानी उठानी पड़ी और बागिश्वर का रूप देखना पड़ा इसलिए मैं आप लोगों का धन्यवाद करता हूं जिन लोगों के द ना स्टाफ को ना पबलिक को अपने बारी आने तक आप लोग इंतिजार करें और अपने नंबर पर ही अगर आप लोग यहां उपस्तित होंगे तो कोई भी परिशानी किसी को नहीं होगी और यह सेंटर इसी प्रकार से सुचारू रूप से चलता रहेगा आप सबुका धन के गाउं के लोग आते हैं, उनको परिशानी नहीं हो, लेकिन अपने जो छेत्र के लोगों से अनुरोट को निवेदन करूँगा, कि यह भी इस तरह की चोटी-चोटी इसू के बना कर, इस तरह का क्योंकि इससे कही न कही आधार में कही गलबड़ी हो रही थी तो उसकी सासनी गूप से, लेकिन इसकी सूचना न देकर यह आधार बंद हुआ, जिसका कही न कहीं छेत्र के लोगों को नुक्सान दूआ, और मेरा सभी लोगों से निवेदन देगा, यह आधार बढ़ियार तरह से काम करेगा, और हम लोगों की जो भी हमारी आवसक्ता है, हमारी सब्सक्राइब के लिए ब्योरो रिपोर्ट वागी शर्फ